Dosto aaj mai aapko एक रियल फ्लैगशिप किलर दिखाऊंगा। ये फ़ोन है cheapest phone with Snapdragon triple eight. Thirty thousand इस फ़ोन का प्राइस है चाइना में। ये फ़ोन आपको इंडिया में जल्दी देखने को मिल जाएगा और ये बात आप बिल्कुल कंफर्म मान सकते हैं। ये मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ। बेस्ट बात यह है कि जब ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च हो जाएगा तब भी हमारी ये लाइन बिल्कुल वैलिड रहेगी, cheapest phone with Snapdragon triple eight. बहुत ही अग्रेसिव प्राइस होगा इसका इंडियन मार्केट के लिए। ये फ़ोन है Realme GT। यहाँ पर दोस्तों पूरी कोशिश की गई है इस फ़ोन में आपको सब कुछ डाल कर देने की, जिससे आप इसको प्रॉपर Flagship Phone मानो, फ्लैगशिप किलर की जगह पे। बस कुछ बातें हैं जो कि आपको माइंड में रख के चलना होगा। वीडियो को एंड तक देखना, सब आपको बताने वाला हूँ। ये आपको बॉक्स मिलता है Realme GT का। बॉक्स में है back cover, user manual, 65 watt का चार्जर और USB C type cable, बस यही है। डिवाइस अगर हम देखते हैं तो मुझे इसकी इन हैंड फील ज़बरदस्त लगी है। मुझे दोस्तों Realme की एक बात बहुत ही सही लगती है कि ये अपने डिवाइस के फॉर्म फैक्टर पर पूरा ध्यान देते हैं। ये फ़ोन बहुत ही स्लिम है और आप इसको अगर लंबे टाइम तक यूज़ करेंगे तो भी आपको एक कंफर्टेबल फील होगा। काफ़ी कॉम्पैक्ट ये डिवाइस है। आजकल आप जानती हैं कितने बल्कि फ़ोन लॉन्च हो रहे हैं, उन सब के बीच में ये फ़ोन बिल्कुल आपको बल्कि फील नहीं होगा। मज़ा आएगा आपको ये यूज़ करने में। सिंगल हैंड से भी आप इसको आराम से यूज़ कर पाएंगे। इसके लिए थम्स अप है Realme को। बाकी बैक साइड पे आपको ग्लास दे रखा है, साइडों में है प्लास्टिक का फ्रेम। Design फ़ोन का अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखते हैं इसका Display. यहाँ पर है 6.43 इंच का punch hole super AMOLED display, 120 hertz refresh rate के साथ। मुझे Display साइज ये परफेक्ट लगता है यूज़ करने के लिए, 6.5 इंच के आसपास। देखो एक बात तो यह है कि 120 हर्ट्ज यहाँ पर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। स्मूथनेस आप डिवाइस की फील कर पाएंगे, आपको ये यूज़ करने का मज़ा आएगा। दूसरी बात यह है कि अगर आप यहाँ पर कोई भी कंटेंट देखते हैं तो उसको आप पूरी तरह से एंजॉय करेंगे। कलर रिप्रोडक्शन इसका मुझे ज़बरदस्त लगा और बेजल्स भी यहाँ पर काफ़ी कम है, बिल्कुल आपको डिस्टर्बेंस नहीं होगी कंटेंट देखने के टाइम पे। साथ में आउटडोर पीक ब्राइटनेस है 1000 निट्स की। अगर आप ये डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करते हैं तब भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इंडोर आउटडोर कहीं भी आप यूज़ करो, इसका Display मस्त लगेगा आपको। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इस चैनल पे न्यू Giveway स्टार्ट हो चुका है। आप एक स्मार्ट वॉच जीत सकते हैं। जीतना बहुत ही आसान है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर आप पार्टिसिपेट कर लीजिए। और मुझे इस कमेंट, इस वीडियो के कमेंट में बता दो कि आपको Realme GT कैसा लगा और आपको क्या लगता है ये फ़ोन इंडिया में किस प्राइस पर लॉन्च किया जाएगा। आप प्राइस गैस करो, हम चेक करेंगे इंडिया में लॉन्च होने के बाद कि कितने लोगों ने सही गैस किया। साथ में वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो, वीडियो को लाइक करके Subscribe करना मत भूलिएगा। मैं आपके लिए इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आने वाला हूँ, या फिर आप कह सकते हैं एक्सक्लूसिव वीडियोस लेकर आने वाला हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। इन Display Fingerprint स्कैनर यहाँ पर मिल रहा है और ये भी मुझे दोस्तों सुपर फास्ट लगा। टच करते ही फोन आपका अनलॉक हो जाएगा और ये बिल्कुल एक्यूरेट है। जब भी मैं यूज़ करता हूँ ये अच्छे से काम करता है। और इस फोन में स्टीरियो स्पीकर्स हैं जिनकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी है। मैं आपको यहाँ पर कुछ सुनाता हूँ।
ਇਸ਼ਾਰੇ ਤੇਰੇ ਕੰਗਣੇ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦਿਲ ਮੰਗਣੇ ਦੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਚੋਰੀ ਕੀਤਾ ਫੈਨ ਤੇਰਾ ਬਣ ਗਿਆ ਏ।
लाउड और क्लियर ऑडियो आपको मिलती है और बिल्कुल आपको डिस्टोर्शन फील नहीं होगी फुल वॉल्यूम करने पर भी। साथ में आपको यहाँ पर हेडफोन जैक भी मिल जाएगा जिसका आउटपुट कमाल का है। अब बात Performance की, देखो यहाँ पर स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट है जो कि हम सब जानते हैं एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है। साथ में यहाँ पर आपको स्टोरेज रैम भी फ्लैगशिप वाली दी गई है, U F S three point one storage है और D D R five RAM है। ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि कम प्राइस में स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट देने के लिए बाकी फीचर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। Performance को लेकर एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, लैग जिटनेस जैसी दिक्कत यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। और गेमर्स का यहाँ पर खास ध्यान रखा गया है। 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है जो कि पूरी हेल्प करता है गेमिंग के टाइम पे, और हाई ग्राफिक्स में आप अच्छी खासी गेमिंग यहाँ पर कर सकते हैं। आपको इस फोन में गेमिंग करने का मज़ा आ जाएगा, ये मैं आपको बोल सकता हूँ। और इतनी हाई Performance के बाद भी मैंने यहाँ पर कोई हीटिंग इशू फेस नहीं किया। ये भी मैं कहूँगा एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट पहले भी यूज़ कर चुके हैं। हर बार हमने देखा है कि ये प्रोसेसर काफ़ी गर्म होता है, बट यहाँ पर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, इसमें आपको लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी दे रखा है हीटिंग को कंट्रोल करने के लिए। तो ये बात बिल्कुल क्लियर है कि यहाँ पर आपको मिलती है फ्लैगशिप वाली Performance, फ्लैगशिप किलर के प्राइस पे। Design, बिल्ड या फिर Display सब कुछ यहाँ पर फ्लैगशिप लेवल का है। अब देखते हैं इस फोन का Camera कहाँ स्टैंड कर रहा है। यहाँ मैं कहूँगा थोड़ी आपको निराशा हो सकती है। यहाँ पर रियर में है ट्रिपल Camera सेटअप 64 plus eight plus two megapixel. एक तो मुझे समझ नहीं आ रहा आज की डेट में इस प्राइस पे टू मेगापिक्सल क्यों दिया गया, समझ के बाहर है। मैक्रो लेंस है यहाँ पर टू मेगापिक्सल का। भाई Camera सैंपल्स आपके सामने हैं। Camera ठीक है इसका, बट हम इसको फ्लैगशिप लेवल का Camera नहीं बोल सकते हैं। आज की डेट में हमें इस प्राइस पे ऐसे कैमराज मिल चुके हैं जिनको हम फ्लैगशिप फ़ोन से इजीली कंपेयर कर सकते हैं। बट यहाँ पर मैंने ऐसा अभी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ भी नहीं देखा, सब कुछ यहाँ पर नॉर्मल है Camera को लेकर। और आपको यहाँ पर ई I S भी मिल जाएगा स्टेबल वीडियोस कैप्चर करने के लिए, ओ I S इस फोन में नहीं मिलता आपको। साथ में फ्रंट Camera है सिक्सटीन मेगापिक्सल का, इसकी क्वालिटी भी ठीक ठाक है, उतनी ज़्यादा मैं अच्छी नहीं कहूँगा। इसके Camera को मुझे लगता है इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। पूरे फ़ोन में अगर मैं किसी चीज़ को बोल सकता हूँ कि फ्लैगशिप लेवल का नहीं है तो वो है इस फ़ोन का Camera. बाकी सब कुछ यहाँ पर फ्लैगशिप लेवल का आपको दे रखा है। Battery की अगर बात की जाए तो Battery यहाँ पर है forty five hundred M A H की, सिक्सटी फाइव वोट चार्जिंग का सपोर्ट इस फोन में आपको मिल रहा है। अगर आप इसको जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करते हैं तो आपको टाइम लगेगा पैंतीस चालीस मिनट के आसपास का, जो कि मैं कह सकता हूँ ज़बरदस्त लगा मुझे। और जहाँ तक Battery बैकअप की बात है तो वो भी आपको यहाँ पर कमाल का मिल जाएगा। स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। बस जो यहाँ पर Realme UI मिल रहा है ना, इसको थोड़ा माइंड में रखना पड़ेगा आपको, क्योंकि जो Realme UI है इसमें आपको उतनी प्रीमियम लेवल की फील नहीं आएगी यूज़ करने की। इसको मुझे लगता है रियलमी को पूरी तरह से चेंज करना पड़ेगा फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स के लिए। यहाँ पर पूरा फील देना पड़ेगा स्टॉक एंड्रॉइड वाला। हालांकि रियलमी यूआई काफ़ी इंप्रूव हो चुका है पहले के कंपैरिजन में, बट अभी भी जो रिकमेंडेशन एड्स वाला पंगा है वो हमें यहाँ पर नहीं चाहिए। इंडियन वेरिएंट में मेरे मुझे काफ़ी कमेंट्स मिलते हैं कि जो Flagship Phone है रियलमी के, वहाँ भी एड्स रिकमेंडेशन देखने को मिलती हैं। ये चीज़ थोड़ी अजीब है कि इतना पे करने के बाद भी हमें एड्स और रिकमेंडेशन देखने को मिले हैं। रियलमी यूआई में मेजर इंप्रूवमेंट मिली है हमें पहले के कंपैरिजन में। बस ये एड्स रिकमेंडेशन वाली चीज़ ठीक हो जाए तब मैं कहूँगा मज़ा आ जाएगा, और मैं उम्मीद करता हूँ आप भी मेरी इस बात से एग्री करेंगे। तो ये कंप्लीट पैकेज है Realme GT का। ये फ़ोन इंडिया में 30 से लेकर 35,000 के बीच में लॉन्च हो सकता है, ऐसे काफ़ी सारे लीक्स कह रहे हैं। तो ऐसे में मैं कहूँगा अगर इस प्राइस पे ये फ़ोन आता है तो ये फ़ोन बेस्ट बन जाएगा अपने प्राइस सेगमेंट का, खासकर गेमर्स को यहाँ पर मज़ा आ जाएगा। बल्कि मैं तो आपको ये भी कहूँगा अगर आप Realme X7 Max लेने की सोच रहे हैं तो आपको इस फ़ोन का वेट करना चाहिए, थोड़ा और इन्वेस्ट करके जाना चाहिए Realme GT के साथ। बस इसका जो Camera है उसको इंप्रूवमेंट चाहिए, बाकी सब कुछ यहाँ पर फ्लैगशिप वाला आपको मिल रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.